टॉकिंग पॉइंट का खबर शुरू करते हैं तीन राज्यों में हार के बाद कॉंग्रिस में बड़े बदलाओ कुमारी शैलिजा को 36 गड़ प्रभारी पद से हटाए गया है और इसी तरह अगर हम बात करें तो मद्यप्रदेश से सुर्जेवाला साब को हटाए गया है सचिन पाइलेट होंगे 36 गड़ कॉंग्रिस के प्रभारी और भवर जितेंद्र सिंग होंगे मद्यप्रदेश कॉंग्रिस के प्रभारी कुमारी शेलजा को उत्तरा खंड का प्रभार सुपा गया है और सुर्जेवाला को एमपी से करनाटक भीजा गया है वहीं सचिन पाइलेट पहुंच गए है 36 गड़ तो जिस तरह से मद्यप्रदेश में योगा नेतरत तो बदला गया है कॉंग्रिस का उसी तरह से अब प्रभारी को भी बदला गया है क्या है इसके माइने ये समझना बहुत जरूरी है तो बदलाओ के माइने ये हैं कि हार के बाद कुमारी शेलजा की हुई थी कई शिकायते हैं मुलाखात नहीं हो पाती है उनसे बात नहीं सुनी जाती है जो इन जर्रल शिकायते होती है चुनाओ के दौरान कई फैसलों पर भी उनके सवाल खड़े हुए चुनाओ के दौरान पियर सिंग्देव खेमे के वो करीबी समझी गई एक ये ऐलिगेशन भी सामने आई है पूर्वा मुख्यमंत्री भूपेश बगेल से मतभेद की भी उपा गया है प्रभारी ये बनकर आएं हैं और युवा प्रदेश अद्यक जीतू पटवारी और नेता प्रतिपक्ष उमंग सिंगार के साथ बहतरीन तालमेल के साथ काम करेंगे ऐसी संभावना कॉंग्रिस के हलकों में जदाई दा रहे हैं तो परिवर्तन कॉंग्रिस के अगर बात करें तो वो तेजी से परिवर्तन की राह पर आगे बढ़ेंगे अगली खबर की तरफ दो दिनों तक दिल्ली में चली बीजेपी की बेहत महत्पूर्ण बैठक खत्म हो गई है जिसका एजेंडा एक मात्र था मिशन दोहजार चौबिस यानि लोकसभा चुनाओ मोधी की गैरेंटी थीम पर आगे बढ़ेगी बीजेपी हिंदुत्व और राम को घर घर पहुंचाने की तैयारी है जैसा आप जानते हैं कि 22 जन्वरी से अयोध्या में भवे राम मंदिर लोकार्पित होगा लोकसभा में 59 फीजदी वोट शेयर पाने पर भी फोकस कर रही है बीजेपी और जाहिर है चेहरा मोधी का गैरेंटी नरेंद्र मोधी तो इस बार दस फीजदी वोट शेयर बढ़ाने का लक्ष है और मात्मून बात यह है कि दिली में हुई इस बैठक में मध्यप्रदेश बीजेपी संगठन की पीठ थप थपाई गई है तो प्रदेश बीजेपी के अध्यक्ष विश्णुदत शर्मा जी के लिए और पूरी टीम जो संगठन की है और कारेकरताओं के लिए यह बड़ी सरहना की बात है कि उनके काम की क्योंकि मध्यप्रदेश में थंपिंग मैजारिटी से बीजेपी की सरकां बनी है तो यह काफी महत्पूर् कि तरफ कुदानमंतरी नरेंद्र मोधी के अगवाई में बीजेपी का मिशन फाइनल हो गया है दिली में जैसे हम आपको बता रहें दो दिवस्ये बैठक के बाद 24 का एजेंडा सेट हो गया एक सो साथ सीटें देश में ऐसी हैं जहां पहले प्रत्याशी घोशित करने की र प्रदेश में विधानसाबाद चुनाव में उम्मीद थी कि कॉंग्रेस के प्रत्याशी पहले सामने आएंगे लेकिन बीजेपी ने पहले प्रत्याशी घोशित किये पीम मोधी ने बैठक में समझाया चुनावी रोड मैं पुनों ने बताया कैसे हम आगे बढ़ेंगे औ और राजियों में भी 22 जन्वरी के बाद तमाम जरूरी बदलाव भी किया जाएंगे और एक साफ एजेंडा भी सेट किया जाएगा और कार्य विभाजन जो संगठन में है उसकी भी एक बहुत साफ तस्वीर सामने आएगी तो क्यों कैसे है ये एजेंडा सेट आपको समझ जाते हैं राजियों की जीत का फार्मूला भी आगे बढ़ाएगी बीजेपी तो यह एक एहम बात है युवाओं और नए चेहरों को मौका मिलने का इससे रास्ता खुलेगा और तीसरी महत्मून बात यह है कि मोदी की गैरेंटी के दम पर चार सो सीटें पार करने का प्रथार को चूकार आगे बढ़ी थी जीपी कमझोर एक सॉसाथ सीटों पर पहले ही प्रत्याशी घोर्चित करने की तैयारी है तीन राज्जियों में हारी हुए स्टों पर प्रत्याशी घोर्चित करने का दाउव 02.1 का सफल रहा है तो बीजिय पी मांती है कि यह एक मन्थन और चिंतन की प्रक्रिया हो जाएगी मुख्यमंत्री मोहन यादव फिर दिल्ली पहुंचे हैं बीज़पी प्रदेश द्यक्ष वीडी शर्मा जी पहले से ही दिल्ली में है संगठन महामंत्री हेतानंद शर्मा भी दिल्ली में मौजूद हैं वरिष्ट नेताओं के साथ मंत्री मंदल को लेकर मंतन चिंतन का दौर रविवार को भी होगा और कौन जानता है रविवार या सुमवार शाम वो दिन हो सकते हैं कि जब आपके सामने मध्यप्रदेश के समीकरन ऐसे होंगे जो इसको कहीं फुलज़न में डाओं रहा हैं किस तरह से मंत्री मंदल का चहराników सवरूप सामने हो सकता है इसको आपको समझाने कि कोशिश करते हैं मंध्री मंदल में नए पुराने चेहरों का एक संतुलन बनाने की कोशिश होगी, बिलकुल तराजू की मानित, कई पुराने चेहरों को जगे मिलना तय है, बहुत ज्यादा प्रयोग धर्मी नहीं होगा यह मंत्री मंदल, नाम आप समझ लीजे, सारे सीनियर नाम जो हैं, वो नाम इसमें हो सकते हैं आप भी ठक गए होंगे देख देखके, हम भी दिखा दिखा के ठक गए हैं, नाम वही हैं, जो आपकी स्क्रीन पर हैं, कोई इसमें घटत या बड़त नहीं हुई है, तो महत्पूर्ण बात यह है कि पुराने चेहरों को कहीं पीछे छोड़ने की बात नहीं है, और नए च आए हैं 36 गड़ के डिप्ती सीम अरुन साव, और डिप्ती सीम विजय शर्मा भी साथ में हैं, उनके सीम विश्नु देव साय ने राश्टपती से मुलाकात की है, उप राश्टपती जगदीश धंकड और पीम मोदी से उनकी मुलाकात हुई है, केंद्री ग्रह मंत्री अम भवन में मिले सीम और प्रदेश में विकास के एजिंडे पर उन्होंने सीनियर्स के साथ चर्चा की, तो जैसा आपने देखा कि एक दिन पहले मोहन यादवजी प्रदान मंत्री से मुलाकात के बाद पांच हजार करोड रुपए की भारी भरकम राशी ले आए, आब आप पुषा पुभेट, वित्यमंत्री सीता रवन जी से मुलाकात, रेलमंत्री अश्विनी वैश्राओं से मुलाकात, और ग्रह मंत्री हमिचШाह जी से मुलाकात, और एक नया ट्रेडिशन आपको दिखा수를 दूखाएं नया ट्रेडिशन यूं कहूंगा कि अब डिप्रus मुख्यमंत्री के साथ रहे हैं अगली खबर फिर 36 गड़ से है धर्मांतरण को लेकर कॉंग्रेस पर निशाना साधा है सीएम विश्णुदेव साय ने और उन्होंने आरोप लगाया है कि पिछली सरकार के कारेकाल में धर्मांतरण जोरों से हुआ मुख्यमंत्री ने कहा कि वोट बैंक के लिए धर्मांतरण करवाती थी कॉंग्रेस अब ऐसा नहीं होने देंगे और सक्त से सक्त कारवाई होगी तो एक बार सुन भी लीजेगा क्या कुछ कहा है 36 गड़ के मुख्यमंत्री विश्णु देव साय ने धर्मांतरण को लेकर कॉंग्रेस पर बहुत गहरा और बहुत मजबूत प्रहार करने की कोशिश उनों ने देखे पिछली सरकार में धर्मांतरण जोरों पर हुआ और सिकायट करता के उपर ही कारवाही होती थी और मैं इस परस रूप से कह सकता हूँ कि कांग्रेस पार्टी अपना भोड़ बैंक बढ़ाने के लिए धर्मांतरण को बढ़ावा देते रही कहें कि जो धर्मांतरित हो जाता है वो फिर भारती जनता पार्टी से तो अलग होई जाता है लेकिन ऐसा इस समय कुछ भी नहीं होगा ऐसा नहीं होने देंगी धर्मांतरण पर रोक लगेगी राइपुर से भोपाल तो मद्यप्रदेश के मुख्यमंतरी सुपर एक्शन मोड में नदर आ रहे हैं यानि मोहनियादव जी के हम बात कर रहे हैं बड़े अपसरों को लगातार संभागों का प्रभार सुपा जा रहा है पहले आईएस अपसर और अब सीनियर आईपेस ऑफिसर्स को भी कि जो अतरिक्स पुलिस महानिदेशक इस तर के अधिकारी हैं उनको आवंटित किये गए हैं संभाग ये सीधे मुख्यमंत्री को सुपेंगे जिलों और संभाग की रिपोर्ट हर अधिकारी को एक-एक संभाग का प्रभार सुपा गया है आपको याद होगा कि इससे पहले आईएस अधिकारी जो थे एडिशनल चीफ सेक्रेटरी रैंग के और अब एडिजी लेवल के अधिक पर दाल लिजे एडिजी विजय कटारिया साब भोपाल संभाग को देखेंगे आलोक रंजन जी नर्मदापूरम देखेंगे प्रग्या रिचा श्रवास्तों ग्वालियर की जिम्मेदारी समालेंगी योगेश मुद्गल शेहडोल का दाईतों समालेंगे पाउन श्रवास की जिम्मेदारी समालेंगे जैदी तो साथ ये इंदौर संभाग को देखेंगे और योगेश देशमुक उजयन संभाग का दाईतों देखेंगे तो ये वो आईपीएस अधिकारी है एडिजी रैंक के जो अब इसके पहले आईएस और अब आईपीएस ये भी दाईतों सम भगवान राम लला की प्राण प्रतिष्ठा 22 दिनवरी को विधान मंतरी नरेंद्र मोदी के हाथ होगा प्राण प्रतिष्ठा के लिए शुब मुहरत का ख़न 84 सेकंड का होगा 12 बचकर 29 मिनिट 8 सेकंड में ये प्रक्रिया पूरी आगे बढ़ेगी और 12 बचकर 30 मिनिट 32 स सेकंड तक का ये पूरा समय आगे बढ़ेगा प्राण प्रतिष्ठा का मुहरत काशी के जोतिशाचार्य पंडित गड़िश्वर शास्त्री द्रविण ने चुना है प्राण प्रतिष्ठा से पहले अयोध्या की सुरक्षा विवस्था और कड़ी करती गई है सुरक्षा को लेकर CRPF, UPSSF, PSE और Civil Police चप्पे चप्पे पर मौझूद रहेगी साथी सुरक्षा के लिए तकनीक का भी इस्तेमाल किया जा रहा है यानि ड्रोन और तमाम जो आजनिक सरंजाम है AI बेस्ट, Artificial Intelligence बेस्ट, CCTV कैमरों से निगरानी की जाएगी और बिना पर्मिशन के ड्रोन उडाने पर रोक रहीगी, आपने देखा कि किस तरह का मंजर है ये अयुद्या में और एक बड़ी भवे स्क्रीन जिसके बारे में ये दावा है कि वो दुनिया की सबसे बड़ी स्क्रीन है वो अयुद्या में मौझूद है चली, एयुद्या में 22 जन्वरी को प्रभू श्री राम की मूर्ती की प्राण प्रतिष्था होगी, राम दर्बार की प्राण प्रतिष्था होगी लोगों की श्रद्धा इतनी जबरदस्त है कि भगवान राम की एक जहलक पाने के लिए अभी से देश दुनिया के श्रद्धालू आयुद्या में देरा जमाने लगे हैं गौलियर के राम उपाध्याई भी लंबे समय से आयुद्या में है अपने को राम का ननिन्य भक्त बताने वाले राम उपाध्याई पिछले 23 सालों से हनुमान का वेश धारण कर देश विदेश में राम भक्ती की अलक जगार है देखिए ये खास रेपोर्ट हम राम उपाध्याई जी जो कि हमारे मद्द प्रदेश गौलियर से हैं और पिछले 23 सालों से इसी तरह से हनुमान का सौरूब धारण करके सिर्फ देशी नहीं विदेशों में भी जाकर के अपनी कला का प्रदर्शन करते रहे हैं और संयोगी है कि हम जैसे ही आयएध्या में घुसे हैं तो हमें मद्द प्रदेश की इस पूरी टीम के दर्शन हुए हैं जो अवगले पूरे एक महीने तक यहां की गलियों में घुम घुम कर और अपनी कला का और राम की भक्ती का परदसंग करेगी आयुद्ध्या याने की वह धर्ती जो योगे योगों से अपना अस्तित बनाए हुए है वक्त बदलता रहा सदियां बदलती रही लेकिन आस्था जो आज सदियों पहले थी वही आसा आज भी यहां के कनकन में दिखाई देती है और अयुद्ध्या के बारे में कहा जाता है कि हर दूसरा घर राम दौरा है मैं तो कहता हूँ कि हर कदम राम दौरा है हर कनकन राम दौरा है आप जिस तरफ अयुद्ध्या में चले जाएए उर्जा का एक नया प्रवा दिखाई देता है और उर्जा के इसी प्रवा में सरोबार होने के लिए आप हमारे साथ जुड़े रहे बंसन लियूस के लिए कैमरा मेन असुनी गौर के साथ आयोध्या से सुनिल सिंग बगेल आर सुमदि के संगे तंचन बरन विराज सुवेजा आनन कुंडर कुंचित के साथ आदवज्ज्ड और धज़ा विराजे आने मुद श्रेव उसाजे संकर सुमद के सरीनंद देजब साप महाजगबंद फित्यावाई बुणी अच्राद आप आप इसमें सबसे महत्पूर्ण बात है कि यह जो मेकप इनों ने लिया है आजकल बॉलिवूड में और हॉलिवूड में प्रोस्थेटिक मेकप कहा जाता है जिसमें नाक नक्ष भी बदल जाती है लेकिन राम उपाध्याई जी कैसे करके इसमें आपका खाना आपका बोलना ये सब प्रतिबंधित हो जाता है तो ये बड़ी महत्पूर्ण बात है कि राम के प्रति उनकी यही आस्था है नाम भी उनका राम उपाध्याई है बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ और ये खबर अयोध्या के राम मंदिरों से नहीं बलकि राएपुर के राम मंदिर से आपने भगवान राम के कई भक्त तो देखे होंगे लेकिन एक वानर कई बार हमने ऐसे मंदिर देखे हैं प्रभू श्रीराम के और हनौन जी के जहां वानर आ जाते है बड़ा संयोग रहा कि बंसल नियूज की टीम रायपूर के इस राम मंदिर में थी और वहां पर एक लंगूर एक वानर शाम को आरती के दौरान अचानक पहुच गया और ऐसा मिलन वहां हुआ भक्तों के साथ कि मानों बर्सों से आने का क्रम है कभी हार्मोनियम पर बैठे कभी ढूलकिया बजाने लगे और कई बार तो ऐसा लगा कि जैसे माइक्रोफोन पर आकर कोई भजन गाने का भी उनका इरादा है यह तस्वीरें आप देख रहे होंगे देखिए बैठके उन्होंने जो यह जो माइक्रोफोन का सिरा है उसको दूसरी तरफ कर दिया फिर इन्होंने टोपी का भी आगरह किया कि यह टोपी मुझे चाहिए मुझे दे दीजे और कहा भी है तुलसी बावा ने कि बालक बानर एक समाना बालक की प्रवर्ती और वान बंसल न्यूस की टीम को वहां इस मंजर को अपने पैमरे में कैद कर आप तक पहुंचाने का मौका मिल गया देखे आप इनकी भाव बंगे माएं आप भी आश्चरे चकित हो जाएंगे एक दो बार तो हमें लगा कि यह बंसल न्यूस के माइक आइडी पर आकर बाइट भी देना चाह रहे हैं कि मैं अपनी भक्ती की बात कह रहा हूं सुन लो और यहां भी आप इनका मनोहारी अंदाज देख सकते हैं कोई डर नहीं रहा है जबकि एक वानर बीच में प्रगट हो जाता है इन भक्तों की भी धैर्य संयम और प्रेम की हम दाद देंगे कि कोई अपन सब्सक्राइब को बड़ा ही अद्भुत यह नजारा रहा अब आगे बढ़ेंगे और राम मंदिर और कपिराज से सीधे क्रिकेट के मैदान के भारत और दक्षिन अफ्रीका के बीच दो टेस्ट मैचों की सीरीज का पहला टेस्ट मैच 26 दिसम्बर से शुरू हो रहा है साल 1992 में टीम इंडिया ने पहली बार साउस अफ्रीका की जमीन पर पहला टेस्ट मैच खेला था सीरीज एक शुन्य से अफ्रीकी टीम के नाम रही और अब तक टीम इंडिया आठ बार साउस अफ्रीका का दोरा कर चुकी है लेकिन एक भी बार साउस अफ्रीका में टेस्ट सीर कैप्टेन रोहित के पास इस सीरीज को जीतने की बड़ी जिम्मेदारी है सीरीज से पहले कई प्लेयर्स बाहर हो गए है यह टीम के लिए एक बड़ी चुनौती और जटका भी है इसमें चोटिल होने की वज़े से टीम से बाहर हुए सूरे कुमार यादव मौमद शमी और ट लोटना पड़ा हाला कि वो जल्दी वापस आएंगे और टेस्ट खेलेंगे तो क्या भारती टीम इस रेकॉर्ड को कुछ बदल पाएगी यह बात देखने लाएंगे और अब क्रिकेट के मैदान से फिल्म के मैदान अब फिल्म जगत की ये खबर कह रही है कि प्रभास होते ही बॉक्स आफिस पर छा गई है फिल्म ने रिलीज के पहले दिन ही कई रेकॉर्ड तोड़ दिये हैं ओपनिंग डे पर फिल्म ने दुनिया भर में करीब 180 करोर का कलेक्शन किया इस रेकॉर्ड के साथ ही ये 2023 की अब तक की सबसे बड़ी ओपनिंग करने वाली फिल् फिल्म इसका जो टक्कर हुई आप इसको कहें वो टक्कर हुई है डंकी जिसमें किंग खान है शारु खान लेकिन वो फिल्म उतना बहतर नहीं कर पाई है लेकिन सालार की अगर हम बात करें तो इस फिल्म ने कमाल किया है और एडवांस बुकिंग में भी प्रभास की इस फ किंग करने वाली भार्ती फिल्म बन गई है सालार ने रिलीज के साथ वर्ड वाइट पहले दिन 60 se 210 करोड का कलेक्शन किया इसके हिंटी वर्जन की बाद की जायक तो इसने अब तक 15 से 16 करोड का कलेक्शन किया है अब फिलम एक्सपऔर का मानना है कि यह फिल्म सारे record तोड़ कर बॉली वुड की या भारतिय सिनेमा जगत की एक अलग film बन सकती है शुब कामना आए प्रभास को और साला चली तो इसके साथ ही ये हमारा सफर टॉकिंग पॉइंट का यहीं हम रोकते हैं इसको तो कि वक्त अब हमसे कह रहा है कि अब आपसे इजाज़त लें लेकिन इजाज़त लेने से पहले हम यह बात आप लुटनाइट शब अख़ैर थैंक्यु किर्जू